हलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नए पौर्म के बारे में, जिसका टाइटल है इसके ओथर है रसकिन बॉन्ड, इनका बचपन इनके ग्रैंड पैरेंट्स के घर पर धेर सारे पेट्स के बीच में देरादूर में बीता है इस पोवम में रसकिन बॉन्ड ने अपनी ग्रैंड मदर के बारे में बताया है तो चलिए शुरू करते हैं इसे यहां रसकिन बॉन्ड कहते हैं कि उनकी ग्रैंड मदर एक जीनियस थी क्या आप जानना चाहेंगे कि बॉन्ड ने अपनी दादी मा को जीनियस क्यों कहा है क्योंकि वो पेडों पर चड़ सकती थी पेड चाहें ब्रांचेस फैले हुए हूँ या फिर बहुत ही उचा क्यों न हो वो बहुत ही फूर्ती से किसी भी पेड पर चड़ जाती थी यहां इन अट्राइस का मतलब है बहुत ही तेजी से और पता है जब उन्होंने पिछली बार ट्री क्लाइंबिंग की थी तो वो कितने साल की थी 62 years की आप सोच सकते हूँ कि 62 years में कोई भी इंसान कितना बुड़ा हो जाता है वो ढंग से चल नहीं पाता है और यहां पे रसकिन बॉंट की ग्रैंड मदर पेड़ों पेड़ों पे चड़ती है इसलिए तो वो अपनी दादी को जीनियस कह रहे है उनके अंदर यह टैलेंट तो बचपन से ही था वो लिफ्ट पर चड़कर उतनी खुस नहीं होती थी जितने की पेड़ पर चड़ने के बाद हो जाती थी यह सारी लाइन्स हमें सो करती हैं कि दादी मा का जो प्यार था नेचर के लिए पेड़ पौधों के लिए वो कितना ज्यादा था फिर जैसे जैसे साल बितते गए मतलब जैसे जैसे वो बूरी होती चली गई उनसे कहा गया कि उन्हें पेड़ों पर चड़ना छोड़ देना चाहिए क्योंकि अब उनकी उम्र हो चली है और डिस्ग्रेसफुली मतलब ग्रेसफुली का उपोजिट तो सारे लोग उनसे यही कहते थे कि अब आप बूरी हो रही हो तो पेड़ों पर चड़ना छोड़ दीजे इस उम्र में ये सब सोभा नहीं देता लोग आपका मजाक बनाते हैं कि देखो ये इस उम्र में भी पेड़ पर चड़ जाती है आपको पूरे रेस्पेक्ट के साथ बुढ़ा होना चाहिए मतलब उनके आसपास जितने भी लोग थे उनके फामिली मेंबर्स सारे लोग उनसे यही कहते थे कि आप पेड़ पर चड़ना छोड़ दो ये आपके लिए अच्छा नहीं है लेकिन इन सारी बातों का उन पर कोई असर नहीं होता था वो हसते वे उन सारे लोगों को जवाब देती है और कहती है वेल मैं डिस्क्रेस फुली बुढ़ा होना पसंद करूंगी पर पेड़ पर चड़ना नहीं छोड़ूंगी मतलब बस उनका मानना था कि लोग चाहे जो कहें पर वो अपने सौक को नहीं छोड़ेंगी I can do it better and we had to agree for in all the garden there wasn't a tree she hadn't been up at one time or another Ruskin Bond की Granny पेड़ पर चड़ने का काम ही better कर सकती थी और बाकी सारे लोगों को उनकी ये बात माननी पड़ती थी वो कहते हैं न की बचपन और पचपन एक समान होता है तो जैसे हम छोटे बच्चे की हर एक जिद पूरी करते हैं उसी प्रकार हमें बूढे लोगों के भी हर एक जिद पूरी करनी पड़ती है आगे Ruskin Bond कहते हैं कि उनके garden में एक भी पेड ऐसा नहीं होगा जिस पर उनकी grandmother कभी चड़ी ना हो कभी ना कभी वो हर एक पेड पर चड़ चुकी है having learned to climb from a loving brother when she was six but it was feared by all that one day she would have a terrible fall grandmother ने पेड पर चड़ना अपने भाई से सीखा था जब वो मात्र 6 साल की थी लेकिन अब तो वो बूरी हो चुकी है और सबको ये डर लगा रहता था कि अगर वो ऐसे ही पेड पर चड़ती रही तो एक दिन बहुत पूरी तरह से गिरेंगी लेकिन आउटकम कुछ और ही था मतलब उन लोगों न जैसा सोचा था कि एक दिन उनकी दादी मा पेड पर से गिर जाएंगी ऐसा नहीं हुआ बलकि कुछ और ही हो गया एक दिन जब बाकी सारे लोग टाउन में थे तो दादी मा उनके पीछे से पेड पर चड़तो गई पर नीचे ही नहीं उतर पा रही थी जब दादी मा पेड पर से उतर नहीं पा रही थी तो वे सारे लोग वहाँ पे गए और जाकर उनको रेस्क्यू किया मतलग उन्हें पेड पर से नीचे उतारा उन्हें बचाया फिर डॉक्टर को बुलाया गया उन्होंने उनका चेक अप किया उनका टेम्टरेचर चेक किया और कहा कि मैं strongly recommend करूंगा मैं ये सला दूंगा कि एक विक तक grandmother bed से ना उठे We sighed with relief and tucked her up well Poor granny For her, it was like a brief season in hell फिर सारे लोगों ने राहत की सांस ली चलो, ज्यादा कुछ तो नहीं हुआ और अग कुछ दिन सांती से आराम तो करेंगी तादी मा और उन्हें अच्छी तरह से चादर से ढख कर सुला दिया लेकिन बेचारी दादी मा ये एक विक तो उनके लिए ऐसे बीतने वाला था जैसे कि वो एक मौसम नर्क में बिता कर आई हूं पेड़ पर चड़ना उनका सबसे बड़ा सौक उनकी हॉबी थी वो बिना पेड़ पर चड़े कैसे रहेंगी दादी मा जैसे तैसे अपना एक विक बेड़ूम में गुजार रही थी रसकिन बॉन्ड अपनी दादी के बारे में सोचते हैं कि जब ठंडी ठंडी हवाय चलती होंगी और पत्तों की सरसराहट की आवाजे ग्रेंड मदर के कानों तक जाती होंगी तो उन्हें कैसा फील होता होगा लेकिन ये तो गजब हो गया कि जब तक वो पूरी तरह स्ट्रॉंग नहीं हो गई दादी मा को पूरी तरह से अच्छा जब तक नहीं लग गया वो एकदम सांती से अपने बेडरूम में ही रहती थी लेकिन जैसे ही वो ठेक हुई उन्होंने बाकी सबसे कह दिया कि अब वो यहां पे और नहीं रह सकती यहां अंटांटेड का मतलब है असपस्ट रूप से अपनी बात को कहना तो जैसे ही दादी मा ठीक हुई उन्होंने रसकिन बॉंट के पापा यानि अपने बेटे को बुलाया और उनसे क्लियरली और बोल्डली कह दिया पेड़ पर ही एक घर बना दे अब भई पेड़ पर कोई घर कैसे बना सकता है सिमेंट और इटो से नई यह घर बना हुआ था लकडियों से फिगर में आप सब देख सकते हो एक ऐसे ही छोटे से घर की डिमांड की गई थी दादी मा के द्वारा अगली लाइन है रसकिन बॉंड के फादर अपनी ड्यूटी को अच्छी तरह से समझते थे इसलिए वो भी इस बात के लिए मान गए और अपनी मा से यानि रसकिन बॉंड की दादी से कहा मा आप जो चाहेंगी जैसा चाहेंगी वैसा ही होगा मैं आज रात से ही काम सुरू कर देता हूँ यहाँ पे चोर का मतलब है जौब यानि की काम अब रसकिन बॉंड बताते हैं कि उनके एक्सपर्ट असिस्टेंस से उनका काम जल्दी यह फिनिश हो गया मतलब रसकिन बॉंड ने अपने पापा की बहुत हेल्प की और उन दोनों ने मिलकर जल्दी ही सारा काम पूरा कर लिया और फाइनली ग्राणी के लिए पेड़ पर घर बनकर तयार हो चुका था जिसमें विंडोस थे और एक दर्वाजा भी था अब ग्राणी बहुत ज्यादा एक्साइटेड थी बहुत ज्यादा खुस थी और वो अपने नए घर में सटल हो चुकी थी रसकिन बॉंड भी हर रोज अपनी ग्राणी के पास कुछ ट्रिंक की ग्लासेस और ट्रे लेकर उनके पेड़ पर बने नए घर में जाते थे यहाँ इन स्टेट का मतलब है इन ग्राण स्टाइल एकदम राजा महराजा की तरह और शैरी एक तरह का वाइन है तो ग्राणी अपने नए घर में एकदम महराणी की तरह रहती थी रसकिन बॉंड के साथ सेरी भी पीती थी उन्होंने पेड़ पर रहने का अपना फर्म डिसीजन लिया और उस डिसीजन पे अड़ी रही फाइनली अब वो पूरे हक के साथ अपने नए घर में यानी पेड़ पर रहती थी तो ये एक बहुते शॉट और अच्छी पोवम है आई होप आप लोगों को ये पोवम अच्छी लगी होगी थांक्यू फोर वाच्चिंग